Hello Everyone! अगर आप कन्फ्यूज है इकनिक का Slim Titanum Sign लें यिए Pro Titanum Sign को Slim Titanum Sign यह ने में पतला यह प्रो टैनिट साइन यह नेता है अगर आप कन्फ्यूज है कि यह कौन सा वाला लें तो मैं अभी आपको वाइतार होगे कौन सा वाला लेना चाहिए देखे दोनों भी प्रोफेस्टनाल में चलते हैं दोनों के दोनों Slim Titanium के आप एले स्क्रीचर्स देख लेजिए Slim Titanium Floating Plates ए अजस्टेबल टेंप्रेचर और आइकोनिक टेकनोलोजी फर एक्स्ट्रे साइन है ठीक है? Slim Titanium में Pro का भी पढ़ लेंगे Wider Titanium Floating Plates Adjustable Temperature for Multi-Purpose Belieable Edges तो इसमें क्या है दोनों में? इसमें हलका साइन रहेगा इसमें साइन नहीं रहेगा जो नॉर्मल रहता है वो साइन रहेगा और सबसे में जो हमारा यहां पर स्टोर में ज्यादा स्ल होता है वो Pro Titanium Sign होता है क्योंकि इसका चोड़े प्लेट के वाज़ से काम करना थोड़ा ज्यादा आसानी से हो जाता है और जल्दी हो जाता है काम जहां पर यहां पर Slim Titanium से बहले ही थोड़ा साइन है